हेलो गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? I hope सब बढ़िया होंगे। तो ये लेक्चर अब इवनिंग में बन रहा है, फिर भी मैं आपको गुड मॉर्निंग विश कर रहा हूँ। एक्चुअली में मेरा कॉन्सेप्ट ऐसा है कि जब भी हम पढ़ाई करें तो एक अच्छे मूड के साथ, फ्रेश मूड के साथ करते हैं तो वो हमारे लिए गुड मॉर्निंग ही होती है। तो इस कारण मैं आपको गुड मॉर्निंग विश कर रहा हूँ, ठीक है। तो कल हमने जो है 10th class, जो 10th class की science है, जिसका जो chemistry पोर्शन है वो स्टार्ट किया था और उसमें हमने कुछ टॉपिक्स जो थे वो कवर किए थे। पीछे एक बार देख लेते हमने क्या-क्या कवर किया था। हमने कवर किया था बच्चों पीछे कल ये सारा सारा मैंने कुछ बेसिक्स भी बताए थे और कुछ उसमें कि कैसे जो है chemical reactions होती हैं और किसे chemical reactions बोला जाता है। Then उसके बाद हमने यहाँ पे कुछ जो है देखा था कि आ, मतलब कि chemical reaction क्या है, वर्ड इक्वेशन क्या है, ठीक है, ये सारा का सारा देखा। तो आज हम जो बात करेंगे, आज हम आएंगे बैलेंस chemical इक्वेशन के ऊपर आएंगे कि आ, जो chemical Equations हैं या फिर जो chemical reactions हैं उनको बैलेंस कैसे किया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे आपका ये जो लिखा है, ये सारा का सारा लिखा है, तो ये बैलेंस chemical इक्वेशन वाला टॉपिक लिखा है कि कैसे, क्योंकि जो बैलेंस chemical इक्वेशन है ये बोलती है कि आपका ये लिखा ना कि law of conservation of mass, ठीक है, ये इस लॉ को फॉलो करती है। बोलने का मतलब क्या कि जो मास है किसी भी चीज़ का बच्चों, जो मास होता है, मास, मास जो है ना तो वो चेंज होता है, देखो मास को ना तो डिस्ट्रॉय किया जा सकता है और ना तो उसको क्रिएट किया जा सकता है, ठीक है। उसको सिर्फ एक फॉर्म से, है ना, एक फॉर्म से दूसरी फॉर्म में उसको चेंज किया जाता है। तो यही चीज़ बोलता है लॉ ऑफ मास कंजर्वेशन बोलता है कि जितना मास हमने, मान लो कि एक किलो हमने इधर लिया है तो इधर जाकर भी एक किलो ही होना चाहिए। ये एक्चुअली में किलो जो वेट है, ठीक है ना, ये वेट को, वेट की यूनिट है, बट बस बता रहा हूँ मैं। जैसे मान लो कि यहाँ पे हमने दो चीज़ें ली हैं तो यहाँ पे भी जाके दो ही चीज़ें होनी चाहिए। तो इस टाइप से जो मास जो है वो चेंज नहीं होता है, मास जो है चेंज नहीं होता। मास तो तभी तो बोला जाता है कि mass neither be created nor be destroyed, mass को चेंज नहीं किया जाता है। तो यहाँ पे हम कैसे जो है इसको अप्लाई करेंगे, कैसे हम chemical reactions को बैलेंस करेंगे, उसके ऊपर आते हैं। यहाँ पे दिया हुआ जी, देखिए सबसे पहले दिए, सबसे पहले हमने जो रिएक्शन देखी थी उसको देखते हैं। सबसे पहली रिएक्शन थी हमारी मैग्नीशियम बच्चों, ठीक है ना, मैग्नीशियम थी, मैग्नीशियम जो थी जो कि ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट कर रही थी, मैग्नीशियम जो थी ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट कर रही थी तो बना रही थी मैग्नीशियम ऑक्साइड। अब देखिए इसको बैलेंस करने, यहाँ जो बैलेंस करने का तरीका दिया है ये कुछ लेंदी है, मगर मैंने एक शॉर्ट मेथड बनाया होगी, आप डायरेक्ट जो हिट एंड ट्रायल मेथड से जो इसको बैलेंस कर सकते हैं, क्योंकि रिएक्शन जो बैलेंस करने के लिए हिट एंड ट्रायल मेथड से आती है, ना कि आपको जो एक लॉन्ग मेथड से आती है, बट फिर भी आपको पता होना चाहिए। अगर आप यहाँ बैलेंस करना सीख जाते हैं तो आपको इलेवंथ और ट्वेल्थ में किसी भी प्रकार की जो रिएक्शन है उसको बैलेंस करने में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो चलिए देखते हैं। जैसे भी अब देखिए यहाँ पे मैग्नीशियम का एक जो है एटम है, यहाँ ऑक्सीजन के दो एटम हैं, यहाँ मैग्नीशियम का एक एटम है, यहाँ ऑक्सीजन का एक एटम है। तो इन बैलेंस क्या है बच्चों? इन बैलेंस है हमारे पास ऑक्सीजन, मगर यहाँ पे ऑक्सीजन पड़ी है कंबाइंड फॉर्म में, मतलब मैग्नीशियम के साथ जुड़कर पड़ी है। अगर हम मैग्नीशियम को, सॉरी ऑक्सीजन को टू करते हैं यहाँ पे, ठीक है, अगर इसको दो करना तो हमें इसको गुणा करना पड़ेगा, इसको मल्टीप्लाई करना है, टू वन ज़ा टू हो जाएगा, ठीक है, टू वन ज़ा टू हो जाएगा, ऑक्सीजन टू हो जाएगा, मगर ये कंबाइंड फॉर्म में पड़ी है तो ये इस टाइप से पड़ी हुई है। जैसे मैथ में आप करते हैं कि ये जो टू है बाहर पड़ा हुआ, ये इस वाले वन के साथ भी मल्टीप्लाई कर रहा है और इस वाले वन, वन के साथ भी मल्टीप्लाई कर रहा है। अगर यहाँ आप ऑक्सीजन को बैलेंस करते हैं तो आपके पास जो है मैग्नीशियम वो इन बैलेंस हो जाएगा। देखिए कैसे टू वन जा टू हो गया, ये भी टू वन जा टू, तो आपका जो है, आपने जो ऑक्सीजन, इसको मैं ऐसे दिखाता हूँ, इजी रहेगा। अगर मैं इस टू को ऐसे लिखूं, इस टू को मैं आगे लगाता हूं, तो ये टू जो है यहाँ पे भी टू कर रहा है मैग्नीशियम को और ऑक्सीजन को भी टू कर रहा है। तो हम, हमने देखा कि अगर हम टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो टू इसके बाहर लगाएंगे। तो यहाँ देखिए अगर आप ध्यान से, तो जो आपका मैग्नीशियम है, इसको देखिए जरा, चेंज करते हैं इसको। अगर मैग्नीशियम को देखें तो यहाँ पे मैग्नीशियम टू हो गया और ऑक्सीजन भी टू हो गया, परंतु हमारा reactant means left hand side में ऑक्सीजन तो टू है, मतलब ऑक्सीजन यहाँ भी टू है यहाँ भी टू है, बैलेंस हो गया। परंतु जो हमारे पास ये मैग्नीशियम वो वन रह गया। अब मैग्नीशियम को हम बढ़ा सकते हैं, कम नहीं कर सकते। याद रखना, हम किसी चीज़ को बढ़ा सकते हैं, कम नहीं कर सकते हैं। तो यहाँ पे अगर हमें इस वन को टू करना है तो हमें मल्टीप्लाई करना पड़ेगा टू के साथ। परंतु यहाँ देखें, यहाँ बीच में प्लस का साइन है, यहाँ पे ये दोनों कंबाइंड फॉर्म में नहीं, फ्री फॉर्म में पड़े हैं, अलग अलग फॉर्म में पड़े हैं। तो जैसे ही हमने टू से मल्टीप्लाई किया, टू वन ज़ा टू हो जाएगा, तो मैग्नीशियम को हम आगे टू से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो हमारे पास जो रिएक्शन बन जाएगी, तो देखिए क्या बनेगी अब ये, अब इसको कर दे, ये जो है एक बार दोबारा से लिखते हैं इसको, हमारे पास जो बनेगी वो बनेगी मैग्नीशियम, ठीक है, plus oxygen is change into magnesium oxide, ठीक है। क्या बोल रहा है कि अगर इसको बैलेंस करके लिखें तो यहाँ पे हमने टू लगाया था, ठीक है, इसको ऐसे करते हैं, ये मैग्नीशियम है और इसको कलर चेंज करके ये मैग्नीशियम हमने यहाँ टू लगाया था, ठीक है, बैलेंस करने के लिए, और यहाँ पे भी हमने टू लगाया था। तो अब देखिए ये बैलेंस है पूरा का पूरा का नहीं, यहाँ हमने मैग्नीशियम टू लिए, मतलब दो प्रो, दो एटम अगर हम मैग्नीशियम के लेते हैं और दो ही हम ऑक्सीजन के लेते हैं तो हमारे पास दो ही एटम मैग्नीशियम के मिलेंगे और दो ही एटम हमारे पास ऑक्सीजन के मिलेंगे। तो देख लो, जितना मास लेफ्ट हैंड साइड है, जितना मास लेफ्ट हैंड साइड है, उतना ही मास जो है राइट हैंड साइड भी है। तो ये जो रिएक्शन हमने जो बैलेंस की, ये फॉलो कर रही है किसको, ये फॉलो कर रही है law of conservation of mass को फॉलो कर रही है। I hope आपको यहाँ तक अंडरस्टैंड हुआ हो। अब दूसरी जो जहाँ पे जो बैलेंसिंग दी गई है, यहाँ पे जो बैलेंस करने के लिए रिएक्शंस जो दी गई हैं, तो यहाँ पे अगर हम बैलेंस करें तो जिस टाइप से यहाँ पे ये आपके चैप्टर में दिए गए, इस टाइप से अगर आप टेबल बना के बैलेंस करते तब भी बैलेंस होगी, मगर ये लेंथी मेथड है, ठीक है? जिनको नहीं आता है फ़र्स्ट टाइम जो बैलेंस करे उनके लिए ये किया जाता है, परंतु जैसे मैं बता रहा हूँ वैसे बहुत ईजी है, एक बार आप ट्राई करें तो आएगी। अच्छा दूसरी हमने पीछे देखा था कि जब लेड नाइट्रेट जो था, ठीक है, लेड नाइट्रेट का फॉर्मूला क्या था बच्चों, है ना, P B N O three two, यही था, ठीक है, और ये पोटेशियम आयोडाइड के साथ रिएक्ट कर रहा था, ऐसे ही था। अब देखिए ध्यान से इसको, जब लेड नाइट्रेट पोटेशियम आयोडाइड के साथ रिएक्ट किया तो रिजल्ट क्या मिला था बच्चों हमारे पास, कि जो लेड था वो किसके साथ कंबाइन कर गया, वो आयोडीन के साथ, तो पी बी आई टू बना, ठीक है, और बाकी क्या बचा, एक मिनट इसको थोड़ा छोटा लिखते हैं, ये बना P B I two lead iodide बना plus potassium nitrate K N O three बना, ठीक है। अब यहाँ पे, यहाँ देखिए अगर ये बैलेंस है, देखो यहाँ पे लेड कितना है, चेंज करते हैं थोड़ा सा कलर, देखिए यहाँ लेड कितना है, लेड पड़ा हुआ, लेड का एक प्रोटॉन पड़ा है, ठीक है, सॉरी एक एटम पड़ा है। अच्छा ये पूरा का पूरा लेते हैं हम, ये पूरा का पूरा क्या है, एन ओ थ्री होता है बच्चे, नाइट्रेट होता है, ठीक है। तो ये नाइट्रेट कितना है, नाइट्रेट का पूरा का पूरा जो मॉलिक्यूल है, जो कंपाउंड है कितना है, ये भी एक है, सॉरी ये दो बार मल्टीप्लाई करते तो ये कितने हैं, टू है। अच्छा यहाँ पोटेशियम कितना वन है और आयोडीन कितना है, वन है, ठीक है। अच्छा यहाँ लेड देखते हैं, लेड कितना वन है, यहाँ इसको चेंज करते हैं, कलर चेंज करें थोड़ा सा आपको विजुअल हो सके। देखिए यहाँ पे जो लेड है, ठीक है, ये लेड है, ठीक है, तो लेड यहाँ कितना है, वन है, यहाँ आयोडीन कितना है, टू है, यहाँ पोटेशियम कितना है, वन है, नाइट्रेट भी कितना है, वन है। तो क्या ये बैलेंस है रिएक्शन? तो ये बैलेंस रिएक्शन नहीं है। तो इसको बैलेंस करते हैं और फिर इसको आगे करते हैं कि बैलेंस कैसे करेंगे। इसको रेज कर रहा हूँ, दोबारा से इसको लिखते हैं और फिर से इसको बैलेंस करते हैं। अब देखिए ये है P B, P B N O three और टू, और ये रिएक्ट कर रहा पोटेशियम आयोडाइड के साथ, and it changes into the किसमें, lead iodide P B I two plus K N O three. अब इसको बैलेंस करते हैं, ठीक है। यहाँ पे अगर ध्यान से देखें आप, यहाँ पे मैंने पहले बताया कि लेड जो है यहाँ पे एक एटम लेड का है, प्रोडक्ट में भी लेड का एक एटम है, दिख रहा ना, ये लेड का जो है एक ही एटम है, यहाँ भी लेड भी एक एटम है, ये पूरा का पूरा नाइट्रेट है, परंतु ये दो से मल्टीप्लाई कर रहा है ना, टू से मल्टीप्लाई कर रहा है, तो कितने हो जाएंगे ये लेड के, सॉरी नाइट्रेट के, नाइट्रेट कितना टू है, यहाँ नाइट्रेट कितना है वन है, ठीक है। दूसरा यहाँ पोटेशियम कितना है वन है, यहाँ पोटेशियम कितना है वन है, यहाँ आयोडीन कितना है? वन है। यहाँ आयोडीन कितना है? टू है। अब इसको हम क्या करेंगे? बैलेंस करेंगे, ठीक है। अब बैलेंस कैसे होगी? देखिए सबसे पहले बैलेंस कर लो आयोडीन को। आयोडीन टू है, यहाँ आयोडीन लेड के साथ पड़ा है, बट यहाँ पे जो आयोडीन पड़ा हुआ है आपका, इस वाली इसमें जो आयोडीन पड़ा है यहाँ पे, तो आयोडीन के साथ टू मल्टीप्लाई कर रहा है, पी बी आई टू है, ठीक है ना, कि लेड को ये डबल कर रहा है। तो हमें अगर आयोडीन को मल्टीप्लाई करना है रिएक्टेंट साइड में, तो हमें यहाँ पे आयोडीन जो है वो कंबाइंड फॉर्म में पड़ा है पोटेशियम के साथ, पोटेशियम आयोडाइड बना रहा है, तो इसको हमें इस टाइप से जैसे हमने पीछे किया वैसे करना पड़ेगा। ये देखो टू वन जा टू, टू वन जा टू, तो ये दोनों के टू टू हो जाएंगे और आगे इसके लगा देते हैं हम टू, ठीक है। तो इस टाइप अब यहाँ पोटेशियम कितना टू हो गया, आयोडीन भी कितना हो गया टू हो गया, यहाँ बैलेंस हो गया। अब यहाँ पोटेशियम टू है और यहाँ पोटेशियम वन है, तो पोटेशियम वन है और यहाँ नाइट्रेट भी वन है। अब देखो यहाँ नाइट्रेट टू है, अब इन दोनों को टू करने के लिए हमें इसको वैसे ही मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, करेंगे तो टू हो जाएगा, तो इसके आगे आप टू लगा दे, तो हमारे पास ये पूरी की पूरी रिएक्शन बन जाएगी। P B N O three two, two K I is changes into P B I two plus two K N O three. बोलने का मतलब क्या है कि एक एटम लेड का है ना, टू मॉलिक्यूल्स जो हैं नाइट्रेट के कंबाइन करते हैं, टू मॉलिक्यूल्स नाइट्रेट के कंबाइन करते हैं आपके टू मॉलिक्यूल्स पोटेशियम आयोडाइड के साथ, और प्रोडक्ट में देते हैं एक मॉलिक्यूल लेड आयोडाइड का और दो मॉलिक्यूल्स पोटेशियम नाइट्रेट के। इस टाइप से इसको पढ़ा जाता है। एक बार फिर से मैं इस रिएक्शन को लिखता हूं और ध्यान से आप देखें, बैलेंस करने का ना पता चले एक बार फिर से आप कमेंट बॉक्स में मुझे पूछ सकते हैं और मैं बता दूंगा आपको। फिर से देख लीजिए एक बार कैसे है बैलेंस, कैसे हुई, P B N O three, P B N O three plus K I potassium iodide is changes into, देखो इधर लिख रहा हूं मैं, क्या बना रहा है ये, ये बना रहा है बच्चों यहाँ पे potassium iodide P B I two plus क्या बना रहा है पोटाशियम है ना, potassium nitrate K N O three, और बैलेंस हमने किया तो यहाँ लगाया टू और यहाँ पे भी हमने लगाया टू। इसका बोलने का मतलब कि पूरा का पूरा ये है ना, पूरा का पूरा ये जो मॉलिक्यूल बना है लेड नाइट्रेट, लेड नाइट्रेट का एक मॉलिक्यूल रिएक्ट कर रहा है दो मॉलिक्यूल पोटेशियम आयोडाइड के साथ और प्रोडक्ट में मिल रहा है एक, एक मॉलिक्यूल लेड आयोडाइड का और दो मॉलिक्यूल पोटेशियम नाइट्रेट के। अगर आप इसको अकेला अकेला ऐसे करके लिखेंगे तो आपको पता, पता चलेगा कि जो मास है, मास किसी भी टाइप से जो है वो चेंज नहीं हुआ, मतलब ना तो इधर ज़्यादा है, ना तो इधर ज़्यादा है, ना तो इधर कम है, मतलब मास जो हो वो बैलेंस रहा, ठीक है। चलिए एक और रिएक्शन देखते हैं। अब एक और रिएक्शन हमने तीसरी की थी 1.3 एक्टिविटी में, वो क्या थी, वो बच्चों थी वो थी कि जब जिंक को, जब जिंक को है ना हाइड्रोक्लोरिक एसिड के साथ रिएक्ट करवाया तो हमारे पास बना zinc chloride Z N C L two और हाइड्रोजन गैस निकली। अब देखो यहाँ पे जिंक कितना है, वन, जिंक एटम कितने वन, यहाँ भी जिंक एटम वन, बैलेंस है, इसको नहीं जरा इसको नहीं हम चेंज करेंगे। अब देखो यहाँ हाइड्रोजन कितना वन, यहाँ हाइड्रोजन कितना हो गया बच्चों टू, ठीक है, यहाँ क्लोरीन कितना है वन। ऐसे करके आप लिख लें तो आपका हिट एंड ट्रायल मेथड से इजीली जो है वो बैलेंस हो जाती है आपकी जो रिएक्शन है। यहाँ क्लोरीन कितना है टू, तो देखिए यहाँ पे सिर्फ जो अनबैलेंस है वो कहाँ क्लोरीन में है और हाइड्रोजन में। हाइड्रोजन और क्लोरीन यहाँ पे टू टू है और यहाँ वन है, मगर यहाँ पे क्लोरीन जो है वो जिंक के साथ कंबाइन कर रही है और हाइड्रोजन जो है फ्री फॉर्म में पड़ा हुआ है। तो हमें बैलेंस कहाँ करना है, मैंने पहले बताया कि हम रिएक्शन में रिएक्शन में मास को बढ़ा सकते हैं बराबर करने के लिए, ठीक है, परंतु कम नहीं कर सकते हैं। तो बराबर करने के लिए हमें बढ़ाना पड़ेगा। ये यहाँ कंबाइंड फॉर्म में पड़ा है, अगर हमें एक को दो बनाना है तो हमें टू से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो ऐसे हम टू से मल्टीप्लाई करते हैं तो दो हाइड्रोजन हो जाएंगे और दो ही क्लोरीन हो जाएंगे। तो ऐसे यहाँ पे हम टू से मल्टीप्लाई इसको कर देंगे, ठीक है। तो हमारे पास क्या बनेगा, जिंक का एक एटम, जिंक का एक एटम दो हाइड्रोक्लोरिक एसिड मॉलिक्यूल के साथ कंबाइन करता है और क्या प्रोडक्ट में क्या देता है, जिंक क्लोराइड का एक मॉलिक्यूल और हाइड्रोजन, है ना, हाइड्रोजन गैस का एक मॉलिक्यूल जो है वो प्रोड्यूस करता है। तो बैलेंस हो गया, देख लीजिए यहाँ जिंक एक है, यहाँ जिंक एक है, बैलेंस किया, बैलेंस करने के बाद बता रहा हूँ, है ना, जिंक एक है, यहाँ जिंक एक है, हाइड्रोजन दो है, यहाँ भी हाइड्रोजन दो हो गए, यहाँ पे भी हाइड्रोजन दो है, यहाँ क्लोरीन दो हो गए, यहाँ पे भी क्लोरीन दो हैं। आई होप यहाँ तक आपको जो है समझ आ गया हो। एक बार आप इसको वीडियो को अगर रिवाइंड कर लें तब आपको जो है पता चल जाएगा, नहीं पता चले एक बार वीडियो को रिवाइंड करके देखें तो आपको क्लैरिटी जरूर मिलेगी। अब आते हैं यहाँ पे जो रिएक्शन दी है, देखो यहाँ पे जो, जो रिएक्शन दी गई है बच्चों ये वर्ड इक्वेशन में दी गई है, ठीक है। इस वर्ड इक्वेशन से इसको कहाँ चेंज किया गया है, chemical reaction में चेंज किया गया है। वर्ड इक्वेशन से chemical reaction में या chemical इक्वेशन में इसको चेंज किया गया है। तो देखिए जिंक है, जिंक जो है वो हाइड्रोजन, ये मैंने एक्चुअली पीछे भी करवाई थी जब हम 1.3 एक्टिविटी कर रहे थे, वहां पे भी आपको बताया था, फिर मैं यहाँ आपको करके बताता हूँ। देखिए जरा एक मिनट इसको इरेज करते हैं। देखिए यहाँ बोला कि जो जिंक है, जिंक के ग्रैन्यूल को जब हमने सल्फ्यूरिक एसिड के साथ कंबाइन किया, ठीक है, तो प्रोडक्ट में क्या मिला, जिंक सल्फेट और हाइड्रोजन जो है वो गैस की फॉर्म में निकल गई, हाइड्रोजन के मॉलिक्यूल्स गैस की फॉर्म में निकल गई। अब इसको बैलेंस करते हैं तो बैलेंस करते देखते हैं कि बैलेंस है भी है या अनबैलेंस रिएक्शन पड़ी है। अगर अनबैलेंस होगी तब बैलेंस करेंगे, अगर बैलेंस होगी तभी हमें तभी हमें बैलेंस करने की जरूरत नहीं है। देखिए यहाँ जिंक कितना है, एक है, यहाँ जिंक कितना है, एक है, एक एक को देखना है। यहाँ हाइड्रोजन कितने हैं, दो है, ठीक है, क्योंकि एच टू लगा है ना ये, और यहाँ हाइड्रोजन कितने हैं, एच टू, ये भी बैलेंस है, ठीक है। यहाँ सल्फर कितना है, एक है, ठीक है, यहाँ सल्फर कितना है, एक है, ठीक है ना। यहाँ ऑक्सीजन कितने हैं, चार है, यहाँ ऑक्सीजन कितने हैं, चार है। देखिए तो बन गया ये, देखो बैलेंस है, मतलब कि जित, जितना आपका रिएक्टेंट साइड में मास पड़ा है उतना ही प्रोडक्ट साइड में, मतलब कि ये रिएक्शन पहले से ही बैलेंस फॉर्म में प्रेजेंट है, इसको बैलेंस करने की जरूरत नहीं है। जितना मास रिएक्टेंट साइड में है उतना ही मास प्रोडक्ट साइड में है, ठीक है। तो इस टाइप से ये रिएक्शन जो थी पहले ऑलरेडी बैलेंस थी, तो इसको बैलेंस करने की जरूरत नहीं है। आप ऐसे भी देख सकते हैं इसको, देखिए जरा, जैसे ये जो है यहाँ पे ये एच टू होगा, तो ये जो है आपका ऐसे जिंक है, जिंक एक रहा, हाइड्रोजन कितने थे, दो थे, ये पूरा का पूरा बच्चों एस ओ फोर जो है, ठीक है, एस ओ फोर जो है वे ये किसको बताता है, ये बताता है सल्फेट को, किसको बताता है, ये है सल्फेट, ये पूरा का पूरा सल्फेट है। तो यहाँ पे सल्फेट के जो मॉलिक्यूल्स हैं वो कितना था, एक था, तो यहाँ पे भी सल्फेट का मॉलिक्यूल एक था। आप इसको ऐसे भी देख सकते हैं और एक एक आप एलिमेंट को भी देख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ तक आपको आई होप कि बैलेंस करना जो है अब आ गया हो, नहीं आएगा एक बार फिर से कोशिश करना, फिर से अगर किसी प्रकार की कंफ्यूजन होगी किसी भी chemical reaction को बैलेंस करने में तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। तो चलिए ये आपको मैंने बैलेंस करना यहाँ पे बता दिया। देखिए आगे रिएक्शन और दी है, एक और रिएक्शन आपको जो है वो दी गई है कि बैलेंस करने के लिए। यहाँ पे ये जो रिएक्शन जो है बैलेंस करने को दी गई है, जिसमें क्या किया गया, आयरन रॉड ली है जो कि एक वाटर वेपर के साथ रिएक्ट कर रही है, जिससे फेरिक ऑक्साइड बन रहा है, आ, हाँ फेरिक ऑक्साइड बन रहा है और हाइड्रोजन गैस जो है वो लिबरेट या रिलीज हो रही है, ठीक है। तो इसको देखते हैं अभी क्या दिया हुआ है। इन्होंने दिया कि आयरन जो है, ठीक है, वो किसके साथ रिएक्ट कर रहा है, एच टू ओ के साथ रिएक्ट कर रहा है, और प्रोडक्ट फॉर्म में क्या मिल रहा है हमारे पास, प्रोडक्ट फॉर्म में F E three O four, इसको बोलते हैं फेरिक ऑक्साइड, ठीक है, फेरिक ऑक्साइड मतलब जंग, ये जो इसका कलर कैसा होता है, रेडिश ब्राउन कलर का होता है, जंग होता है, मतलब रस्टिंग ऑफ आयरन यही है, ठीक है। अब देखिए इसमें अभी देखेंगे हम बैलेंस करें तो बैलेंसिंग के ऊपर आते हैं। यहाँ आयरन कितना है इसको एक बार फिर से लिखते हैं क्योंकि ये टाइट हो गया थोड़ा सा, ये देखते हैं iron F E plus H two O is changes into F E three O four plus H two hydrogen gas निकली, ठीक है। तो अब देखिए बच्चों यहाँ पे इसको करते हैं बैलेंस, ठीक है। अब देखते हैं तो आयरन यहाँ कितना बच्चों, अब बताओ आप, वन है, यहाँ आयरन कितना हो गया, तीन हो गया। पहले लिख लेने उसके बाद बैलेंस करने आप लोगों ने। तो यहाँ आयरन एक है, यहाँ आयरन कितने, तीन हो गए, यहाँ हाइड्रोजन कितने हैं, दो हैं, यहाँ ऑक्सीजन कितनी है, एक है, यहाँ हाइड्रोजन कितने हैं, दो हैं, यहाँ ऑक्सीजन कितनी है, चार है, ठीक है। तो सबसे पहले आयरन को बैलेंस करते हैं, फिर ऑक्सीजन को बैलेंस करेंगे, क्योंकि हाइड्रोजन तो वैसे ही बैलेंस पड़ा हुआ है। चलिए करते हैं। आयरन को यहाँ तीन है, मैंने बोला बढ़ा सकते हैं, कम नहीं कर सकते हैं, तो हमें बैलेंस कहाँ करना पड़ेगा, reactant side means left hand side. एक को तीन बनाना तो क्या करना पड़ेगा, तीन से इसको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये तीन हो जाएगा, तो इसको तीन से मल्टीप्लाई कर दो, तो यहाँ आयरन कितने हो गए, तीन हो गए, यहाँ पे भी आयरन तीन हो गए। अब यहाँ पे हाइड्रोजन बैलेंस है, परंतु ऑक्सीजन जो हो वो बैलेंस नहीं है। यहाँ चार है और यहाँ पे कितनी है ऑक्सीजन, दो पड़ी है। अगर दो को चार करना तो आपको दो से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। परंतु यहाँ पे देखें आप कि यहाँ पे जो ऑक्सीजन है वो कंबाइंड फॉर्म में पड़ी है, एच टू ओ की फॉर्म में पड़ी है, तो आपको जो टू है वो पूरे के पूरे मॉलिक्यूल के साथ जो है मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। जैसे ही आप टू के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो बच्चों देखो क्या होगा, आपका हाइड्रोजन अनबैलेंस हो जाएगा। देखिए कैसे, जब ये बैलेंस करेंगे तो टू टू ज़ा फोर हो जाएगा, ठीक है, और ये टू टू ज़ा फोर और ऑक्सीजन, सॉरी यहाँ फोर है, एक मिनट, यहाँ फोर हो गया, इसको फोर से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। अगर टू है, टू है, ऑक्सीजन यहाँ वन है, ये ऑक्सीजन हमारे पास यहाँ वन है, तो ऑक्सीजन वन को हमें फोर से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा तभी फोर आएगा। तो यहाँ आगे जो है टू की जगह क्या आएगा, फोर आएगा। देखिए इसको जरा, हाँ, ये है प्लस एच टू, तो यहाँ फोर से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास क्या हो जाएगा, ध्यान से देखें इसको, ये फोर टू ज़ा एट हो जाएगा, मतलब हाइड्रोजन एट हो गए और ऑक्सीजन फोर हो गया। मतलब हमारे पास आयरन तीन है, यहाँ पे भी आयरन तीन है, यहाँ पे ऑक्सीजन चार है, यहाँ पे ऑक्सीजन चार है, मगर हमारे पास जो इम्बैलेंस हुआ वो क्या हुआ, वो हाइड्रोजन जो है वो इम्बैलेंस हुआ, ठीक है। अब देखिए हाइड्रोजन को बैलेंस करने के लिए हमें यहाँ हाइड्रोजन बढ़ गए और यहाँ कम हो गए, तो यहाँ बढ़ा सकते हैं। टू को एट बनाना है तो हमें फोर से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। अब फोर से मल्टीप्लाई कर दो आप, तो इस टाइप से आपके ये को फोर टू जा एट हो जाएगा। तो इधर देखिए तो पूरी की पूरी रिएक्शन जो है आपकी बैलेंस हो गई। मतलब जितना मास जो था लेफ्ट हैंड साइड है उतना ही मास अब राइट हैंड साइड में पड़ा है, ठीक है। टेबल फॉर्म में एक लंबा लेंदी मेथड है, लंबा मेथड है, तो उसको करने में टाइम लगता है, कई बार उसमें कंफ्यूजन भी जनरेट हो जाती है। तो इससे करेंगे तो इससे आपका जो है ईजिली जो है आपकी रिएक्शन जो है वो बैलेंस हो जाएगी। I hope यहाँ तक आपको अंडरस्टैंड हुआ, नहीं हो एक बार मैं कल फिर से दोबारा से इसको रिपीट करवा दूंगा। अब आगे बढ़ते हैं।
यहाँ तक मैंने पूरी पूरी रिएक्शन जो है वो बैलेंस करवा दी है, ठीक है, कि कैसे इसको बैलेंस किया जाता है। कोई भी रिएक्शन अगर आप इसको देखें, यहाँ इस रिएक्शन को अगर आप डायरेक्टली जो जो फोटोसिंथेसिस की रिएक्शन इसको डायरेक्टली आप याद रखें तो ठीक है, मगर बैलेंस भी हो जाती है, अगर बैलेंस करने को है तो बैलेंस भी कर सकते हैं, बट इसको डायरेक्टली याद रखें तो ठीक है, ठीक है। अगर किसी को प्रॉब्लम हो और चाहता है बैलेंस करने के लिए तो मैं उसको भी करवा दूंगा, मगर जो मेन है वो हमारे पास ये है। देखो यहाँ कार्बन मोनोऑक्साइड, कार्बन मोनोऑक्साइड को क्या बोला जाता है बच्चों, साइलेंट किलर गैस। तो साइलेंट किलर गैस इसलिए बोला जाता है क्योंकि आ, मतलब कि ये बंदे को पता नहीं चलने देती है कि कब उसकी डेथ हो गई है, मतलब आराम से बंदा मर सकता है इसकी वजह से, ठीक है। तो देखिए यहाँ कार्बन मोनोऑक्साइड को क्या किया गया है, हाइड्रोजन के साथ रिएक्ट करवाया गया और मिला मिथेनॉल। ये हम ये वाला जो प्रोडक्ट है मिथेनॉल, ये हम पढ़ेंगे फोर्थ चैप्टर में, कार्बन कंपाउंड्स वाले चैप्टर में पढ़ेंगे। अभी देखिए इसमें बैलेंस है कि नहीं है, तो देखते हैं इस रिएक्शन में, ठीक है। यहाँ देखो कार्बन एक है, यहाँ कार्बन एक है, यहाँ ऑक्सीजन एक है, मगर लिखने अलग अलग ही हैं जैसे दिए गए हैं, ठीक है। इकट्ठा लिखेंगे तो बैलेंस नहीं होगा। अब देखिए ऑक्सीजन एक है, यहाँ भी ऑक्सीजन एक है, यहाँ हाइड्रोजन कितने, दो हैं, यहाँ हाइड्रोजन तीन और एक है, है ना। मतलब कि अगर हाइड्रोजन दोनों को जोड़ा जाए, ऐसे करके लिखने अलग अलग है, मगर जोड़ के कितने हैं, यहाँ चार हैं, यहाँ हाइड्रोजन कितने हैं, यहाँ हाइड्रोजन दो हैं, इनको चार बनाए तो हमें टू से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो सिंपली यहाँ से टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो पूरी की पूरी रिएक्शन बैलेंस हो जाएगी। यहाँ पे टू टू का फोर हाइड्रोजन हो गए, यहाँ भी हाइड्रोजन फोर है, तो आप रिएक्शन में देख लीजिए, तो ऐसी ही रिएक्शन आपको बैलेंस करके दी गई है। देखो कार्बन मोनोऑक्साइड का एक मॉलिक्यूल लिया है, वहीं दो मॉलिक्यूल हाइड्रोजन गैस के लिए गए हैं, उसको 340 एटमॉस्फेयर प्रेशर के ऊपर जो है जब वो आपस में रिएक्ट किए तो हमारे पास क्या मिला, मिथेनॉल मिला। क्या मिला, मिथेनॉल मिला, ठीक है। तो मिथेनॉल जि, जितना मास जो है राइट हैंड साइड में है उतना ही मास जो है लेफ्ट हैंड साइड में प्रेजेंट है। चलिए आगे देखते हैं, ये रिएक्शन आप डायरेक्टली याद रख लें, है ना, कि CO2 combine with H2O and result में क्या मिलता है बच्चों, रिजल्ट में C six H twelve O six है ना, ग्लूकोज बोलते हैं। ये रिएक्शन आपने की भी होने वाले, ऑक्सीजन निकलती है और लिटिल अमाउंट ऑफ जो है वो वाटर निकलता है। मैं नीचे लिख रहा हूँ, है ना, लिटिल अमाउंट ऑफ वाटर भी जनरेट होता है। तो इसको डायरेक्ट मेंशन कि यहाँ पे हमने सिक्स मॉलिक्यूल इसके लिए, ट्वेल्व एच टू ओ के लिए, ठीक है, सिक्स यहाँ पे ऑक्सीजन के मॉलिक्यूल निकल जाए और सिक्स जो वाटर के मॉलिक्यूल्स जो है वो निकल जाएंगे। तो इससे इसको डायरेक्टली याद रखें तो अच्छा रहेगा, क्योंकि इसको बैलेंस करना थोड़ा सा मुश्किल है, मगर अगर किसी को चाहिए कि भी बैलेंस करके बताया जाए तो मैं बता दूंगा, मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना, मैं बैलेंस करके इसको बता दूंगा। देखो यहाँ तक हमारा टॉपिक जो है वो बाइंड अप होता है। अब कुछ क्वेश्चंस हैं, ठीक है, ये क्वेश्चंस मैंने आपको साथ साथ में करवा दिए। अगर इन क्वेश्चंस इन क्वेश्चंस में अगर आपको कोई खुद से एक बार क्वेश्चंस करना, ठीक है, ये देखो ऊपर जो है दिया हुआ है, पहला क्वेश्चन तो मैंने समझा दिया आपको, why should a magnesium ribbon be clean before burning in air, कि मैग्नीशियम रिबन जो है उसको जलाने से पहले साफ क्यों किया जाता है, मैंने कल ही बताया था, क्योंकि वहां पे स्टेबल प्रोडक्ट बन जाता है मैग्नीशियम ऑक्साइड, ठीक है ना, अगर मैग्नीशियम ऑक्साइड बन जाएगा तो इसको जलने में प्रॉब्लम आएगी। आगे देखो आपको वर्ड इक्वेशन में वर्ड वर्ड इक्वेशन में, ठीक है, वर्ड इक्वेशन में बच्चों आपको रिएक्शंस दी गई हैं, ठीक है, वर्ड इक्वेशंस में आपको रिएक्शन दिए हैं, आपको पहले इनको chemical इक्वेशन में या chemical reaction में इसको बदलना पड़ेगा, मीन्स फॉर्मूला फॉर्म में लिखना पड़ेगा, तब आप इसको बैलेंस करेंगे। इसको, इन क्वेश्चंस को करना अगर नहीं होंगे मैं कल आपको ये क्वेश्चंस जो है करवाऊंगा, ठीक है। तो आज हम अपना लेक्चर यहीं वाइंड अप करते हैं। आई होप आपको जो है रिएक्शन बैलेंस करना जो है समझ आ गया हो। अगर कोई कंफ्यूजन रहेगा तो कमेंट बॉक्स में कमेंट आप कर सकते हैं, और अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो अपना प्यार देना ना भूलें, है ना। लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि आपके सब्सक्रिप्शन और आपके प्यार से ही ये जो है पूरा का पूरा चैनल चला है, क्योंकि आप ही का चैनल है, आप ही इसकी ग्रोथ करवाएंगे, आप ही इसको ग्रो ऊपर करवाएंगे। जितना ग्रो करवाएंगे उतना ही मुझे मोटिवेशन मिलता जाएगा और मैं आपको और अच्छी वीडियो जो है वो बनाता जाऊंगा। अभी मैं अपनी वीडियो फ़ोन पे बना रहा हूँ, तो आ, कल को अगर अच्छा सपोर्ट मिलता रहेगा तो वहीं हम डिजिटल बोर्ड के ऊपर भी आ जाएंगे, ठीक है। तो ओके बच्चे, thank you very much and take care.